नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक और औषधि से परिचय कराऊंगा। ये जो आप देख रहे हैं, मैंने इस औषधि से संबंधित बहुत से वीडियो यूट्यूब पर डाल दिए हैं, आप देख लीजिएगा। इस औषधि का नाम है अपामार्ग, इसको चिरचिटा, अपामार्ग, लटजीरा भी बोला जाता है। और ये इसकी आप देख लीजिए, ये यहाँ पर इसके बीज जो हैं ये फलने फूलने लगा है और ये कपड़े में चिपक जाती हैं। दोस्तों, इसका बहुत अच्छा प्रयोग है आपके पुराने से पुराने मुँह के रोग को ख़त्म करने के लिए। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको बार बार मुँह में छाले परेशान करते हैं और आपके दांतों में सड़न हो गई है, किसी भी कारण से आपके दांत खराब हो गए हैं या बेदाग हो गए हैं, जैसे दाग लग गए हैं, दाग धब्बे हो दांतों में, अजीब अजीब प्रकार के पीले दांत हो गए हैं, उनको ये दूर कर देता है। साथ ही साथ मुँह की पायरिया, जैसे दांतों में जो है कैविटी और मसूड़ों में खून आना, मसूड़ों में पीव बनना बनना, मुँह से बदबू आना, दांतों की सड़न होना, दांतों में कीड़े लगना और जीभ में, गाल में छाले पड़ना, मुँह में इन्फेक्शन होना और ये होंठों में आपका जो है इन्फेक्शन फैल जाता है, इन सभी बीमारियों में ये बहुत अच्छा काम करता है। इसका नाम है अपामार्ग लटजीरा। दोस्तों, मैं जो प्रयोग बताता हूँ वे अनुभूत होते हैं, आप प्रयोग करिए करके देख सकते हैं, लाभ जरूर मिलेगा। दोस्तों, इनके लिए जितनी भी मैंने ये बीमारियां बताई हैं मुँह की समस्त बीमारियां, मुँह की समस्त बीमारियों में आप क्या करेंगे, अपामार्ग की इन पत्तियों को ले लेंगे। इन पत्तियों को, अपामार्ग की इन पत्तियों को लेकर के साथ में आपको नीम की पत्तियां लेनी है। दोस्तों, बस आपको दो औषधियाँ की पत्तियां लेनी हैं, एक तो नीम की कोमल पत्ती और इस लटजीरा की पत्तियां। और आपको रोज़ाना खाना खाने के पहले और खाना खाने के बाद आपको चबा लेना है, खाली चबाना है, इसको निगलना भी नहीं है, बहुत सर्दियाँ इसका काम है। आप नीम की पत्ती और अपामार्ग की पत्तियों को आप चबा लेते हैं तो आपकी मुँह की समस्त बीमारियां, दांतों में अगर पुराने से पुराना कीड़ा लगा है जिस कारण से आप ना तो खा पी सकते हैं उस तरह साइड से और काफ़ी तकलीफ़ होती है, रात को सो भी नहीं सकते, इतना तकलीफ़ वाला दांत है, अगर हिल रहा है दांत तो मजबूत हो जाएंगे, दांतों के कीड़े लगे हैं तो दांतों के कीड़े मर जाएंगे, मुँह से बदबू आती है जिससे समाज में उठ बैठ नहीं सकते, खुद का मुँह खुद को बास देने लगा है, ये प्रॉब्लम आपको इससे ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, मुँह की समस्त बीमारियों में ये रामबाण की तरह काम करता है। तो अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें।
अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों सिर्फ पंद्रह दिन करके देख लीजिएगा, अगर आपको मेरे द्वारा बताए हुए नुस्खे पर विश्वास ना हो तो एक बार ट्राई करने में कोई हर्ज नहीं है, ये कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं करता है। आपको इसको निगलना नहीं है, ये उष्णवीर होता है, लेकिन निगलना नहीं है, आपको खाली इसको चबाना है और चबा करके थूक देना है। खाना खाने के बाद और खाना खाने के पहले सुबह और शाम को इतना आपको कर लेना है। तो ये अपामार्ग की पत्ती और नीम की पत्ती लेकर के आप पंद्रह दिन में आप देखेंगे इसका कमाल, फिर आप अपने आप विश्वास कर लेंगे मेरे नुस्खे पर। दोस्तों धन्यवाद।